हेलो गाइस, हम बात करने वाले हैं आईआरएफसी के बारे में। इस कंपनी का क्वार्टर थ्री एफ ट्वेंटी थ्री का रिजल्ट आ चुका है सामने। कैसा रहा इस कंपनी का रिजल्ट और क्या इस कंपनी ने डिविडेंड दिया है कि नहीं, इसी के बारे में डिस्कशन करेंगे, तो वीडियो को ज़रूर से एंड तक देखते रहना। आईआरएफसी की बात करें, इंडियन रेलवे फाइनेंस कॉरपोरेशन, इस कंपनी का आप लोगों के सामने रिजल्ट प्रेजेंटेड है। सारी अमाउंट्स वो मिलियंस में बताई गई है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर रिजल्ट को कंपेयर करेंगे। ये इस क्वार्टर का रिजल्ट है, ये पिछले क्वार्टर का रिजल्ट, ये पिछले साल सेम क्वार्टर का रिजल्ट देखने को मिल जाता है। कंपनी की इनकम की बात करें तो interest income, lease income and dividend income and other incomes को मिलाकर कंपनी का टोटल इनकम इस क्वार्टर के अंदर देखने को मिल जाता है sixty two thousand two hundred twenty point twenty eight million rupees का। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी की इनकम बढ़ती हुई नजर आ जाती है। बाकी इस कंपनी के एक्सपेंस की बात करें तो फाइनेंस कॉस्ट एंड अलग अलग यहाँ पर कॉस्ट को मिलाकर कंपनी का टोटल एक्सपेंस यहाँ पर इस क्वार्टर के अंदर देखने को मिलता है forty five thousand eight hundred eighty five point eighty million rupees का। जिस प्रकार से कंपनी की इनकम बढ़ी है वैसे वैसे करके कंपनी के एक्सपेंस भी बढ़ते हुए नजर आ जाते हैं। बाकी इस कंपनी के नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करें तो नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स यहाँ पर देखने को मिल जाता है sixteen thousand three hundred thirty four point forty eight lakh sorry million rupees का क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी के नेट प्रॉफिट्स वॉलेटाइल देखने को मिलते हैं। बाकी यार एक्सपेक्टेशन के मुताबिक यहाँ पर कंपनी का परफॉर्मेंस परफॉर्मेंस बिल्कुल भी नहीं देखने को मिला है। बाजार की एक्सपेक्टेशन थी कि भाई पिछले क्वार्टर के मुकाबले कंपनी का नेट प्रॉफिट है वो बढ़ेगा, पर इस क्वार्टर के अंदर कंपनी ने यहाँ पर डाउनफॉल दिखाया है नेट प्रॉफिट के अंदर, ठीक है। बाकी इस कंपनी के अर्निंग पर शेयर की बात करें तो at one point two five rupees का कंपनी का ईपीएस ट्रेड हो रहा है, वो भी यहाँ पर से कंपनी का क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले बहुत ही ज़्यादा वॉलेटाइल देखने को मिलता है, ठीक है। ओवरऑल इस कंपनी का परफॉर्मेंस मेरे हिसाब से एक एवरेज परफॉर्मेंस है, इससे यहाँ पर कंपनी और भी ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस करके दिखा सकती थी। अभी यहाँ पर बात कर लेते हैं कंपनी के शेयर में करना क्या चाहिए। देखो ये एक वन डे की कैंडल है और आज के दिन कंपनी का शेयर 2.2 परसेंट गिरता हुआ देखने को मिला। रीज़न यहाँ पर यही है, बाजार के एक्सपेक्टेशन के मुताबिक कंपनी का परफॉर्मेंस नहीं रहा है, ठीक है। बाकी यार रही बात इस कंपनी के अंदर इन्वेस्टमेंट करने की, तो देखो मैं तो आप लोगों को यही सजेशन दूंगा कि जो यहाँ पर कंपनी का शेयर आने वाले समय में बाईस रुपये साठ पैसे और बीस रुपये एक बीस इक्कीस रुपये के आसपास कंपनी का शेयर आता है तो ही इस कंपनी के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। और थोड़ा एग्रेसिव इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो सत्ताईस रुपये के आसपास और छब्बीस रुपये के आसपास इस कंपनी के अंदर इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है, ठीक है। तो ये कुछ यहाँ पर इस कंपनी के अंदर खरीदारी करने के लेवल्स है। बिकवाली करना चाहते हो शॉर्ट टर्म का टारगेट रहेगा चौंतीस रुपये तीस पैसे और छत्तीस रुपये चालीस पैसे का, ठीक है। तो ये था हमारा ओपिनियन इस कंपनी को लेकर।
लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टर इस कंपनी के अंदर डिविडेंड थोड़ा बहुत लेना चाहते हो तो जा सकते हो। बाकी यार इस कंपनी के अंदर हर समय इस प्रकार का ग्रोथ एक्सपेक्ट मत करके चलना कि यार हर समय कंपनी का शेयर ऐसे भागता ही रहेगा, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोग ज़रूर से ध्यान में रख के चलना। तो बस आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। Good bye love, good bye, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.